जी हाँ दूश्तों अभी भी हरियाणा से सबसे बड़ी और सबसे लेटस्ट खवर सामने आ रही है सीयम खटर देंगे स्तीफा बड़ा बयान आया है सामने अभी अभी लाई वैलान किया गया है भाई आपको बता दें दूश्यन चोटाला की फिर से बड़ी मुस्कुलने सीयम खटर के कार्याले में लगातार तीन से चार वार हमला हो चुका है हरियाणा में सीयम खटर अपने कार्याले में जो दस बज़े से लेकर के चार बज़े तक उपस्तित रहते थे वहाँ पे कई ऐसे लोग जा करके भगदर मचा चुके हैं कुर्सी और जितना टेंट लगा था वो सब तोर फोर मचा दिया गया है और साथ ही सीयम खटर पे बड़ा हमला किया गया है हो सकता है कि अभी सूतरों के हवाले पता चला है कि सीयम खटर अपने पद से दे देंगे इस्तीफा वो अपने मुखमंत्री पद से इस्तीफा देने वाले हैं क्यों देने वाले हैं ये आपको पूरी टिटल जानकारी हम बताते हैं दूसें चोटाला भी उनी के साथ रहकर काम करते थे लेकिन अगर सिम खाटर इस्तीफा दे देंगे तो सबसे बड़ी मुश्किलें बढ़ जाएंगी दूसें चोटाला की यो कि अभे चूटाला को तो खुसी होगी कि सिम खाटर ने स्तीफा दे दिया है और साथ ही दुसेहन चोटाला की मुस्किलें बढ़ेंगे और अवे चोटाला की मुस्किलें हल होंगी CM Khattar इसलिए इस्तीफा दे रहे हैं क्योंकि लगातार इनके साथ 3-4 बार हमला हो चुका है और यहां तक इनकी जान भी जा सकती थी लेकिन CM Khattar ने दीरे दीरे यही सोचा कि आज से कल तक यह सब सांथ हो जाएंगे लेकिन ऐसा नहीं हुआ लेकिन अब की जो हमला हुआ था वो जोड़दार का हुआ था CM Khattar अपने पद से इस्तीफा दे रहे हैं तो दोस्तों जोड़े रहे हैं आप से भी